प्रदेश में कॉंग्रेस की आपसी खींसतान में भाजपा को बदनाम करने को लेकर भारती जनता युवा मौरचा की ओर से कोटा में विरोध परदर्शन किया गया भाजपा युवा मोर्चा के जिलाद्यक्ष गिरीराज गौतम ने कहा कि वर्तवान में ऐसा प्रतीत होता है कि प्रदेश में कोई सरकार नहीं है सत्ता को बचाने में प्रदेश सरकार के मंत्री और विधायक पाच सितारा होटल्स में छुट्टियां मना रहे हैं जबकि पूरा प्रदेश कोरोना मामारी से जूज रहा है वर्तमान में राजस्थान के अंदर इसा लग रहा है कि सरकार माम की कोई चीज नहीं बची है जिस समय इस प्रदेश की जन्ता को इस प्रदेश की आम अवाम को सरकार की सबसे ज़्याद आउशक्ता है उस समय सरकार ने अपना आपको 5 सितारा और 7 सितारा होटल में केद कर दिया है सारा मंत्रा ने होटल के अंदर बेटावा है स्वास्त लिवाग हो चाहे आम उब्भोगता हो आज प्रवेश का एक एक विक्ति परेशान है लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है